नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल एनके में दोस्तों भाईदूच कब है? कब मनाएं भाईदूच? कब मनाया जाएगा भाईदूच? जानिए पूजा विधी से लेकर के शुब मोहरत तक सब कुछ दोस्तों, दिवाली का पूरा हफ़ता त्योहारों में बीटता है धन्तेरस से शुरू हुए त्योहार भाईदूच के साथ खत्म होते हैं पंचान के अनुसार हर साल कार्तिक मा के शुकल पक्ष की द्वित्या तिथी पर भाईदूच मनाया जाता है भाईदूच ऐसा पर्व है जिसमें बहने अपने भाई को तिलक करती है और उसे सूखा नारियल देती है ये दिन भाई और बहन के प्रेम के प्रतिक के रुप में मनाया जाता है इससे यमराज और यमुना की पौराने कथा भी चुड़ी हुई है जानिये इस साल कब मनाया जाएगा भाईदूच कब है तिलक लगाने का शुब मोहरत और क्या है इस दिन को मनाने के पीछे की कथा दोस्तो भाईदूच दो हजार तेईस की तारीक को लेकर लोगों में बहुत जादा कन्फियूजन है आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तो इस साल पंचांग के अनुसार कार्टिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वित्या तिथी आरंब 14 नवंबर दोफैर दो बचकर 36 मिनट से हो जाएगी और इस तिथी का समापन अगले दिन 15 नवंबर एक बचकर 47 मिनट पर होगा इसके चलते 14 और 15 नवंबर दोनों ही दिन भाई दूज मनाई जाएगा 14 नवंबर मंगलवार के दिन दोफैर बात से ही भाई दूज मनाया जा सकता है दोफैर दो बचकर 37 मिनट से शुब मोरत लग रहा है भाई दूज के दिन भाई को तिलक करने से पहले यमराज और मा यमुना का ध्यान करना शुब मना जाता है इसके बाद भाई के माथे पर तिलक और चावल लगाया जाता है और उसे मिठाई खिलाई जाती है इस दोरन बहने भाई को सुखा नारियल देती है और भाई बहन को उभार देते हैं इस दिन काले वस्तर पहनना अशुब माना जाता है तो आईए जान लेते हैं अब भाई दूज क्यों मनाया जाता है इसके अनुसार क्या है पराणिक कथा माना जाता है कि भाई दूज की कता यमराज और यमुना से जुड़ी हुई है पराणिक कताओ ग्यानुसा यमराज और माय यमुना दोनों ही सूर्यदेव की संताने हैं और भाई बहन हैं दोनों में बेहत प्रेम था अर्सो बात जब यम्राज बहन यमुना से मिलने पहुचे तो उन्होंने भाई के लिए धेरो पकवाद बनाए, मस्तक पर तिलक लगाया और भेट में नारियल दिया इसके बाद यम्राज ने भाई बहन से वर्दान में उपोहार स्वर्व कुछ मांग लेने के लिए कहा जिस पर माई यमुना ने कहा कि वे बस ये विंती करती है कि हर साल यम्राज उनसे मिलने ज़रूर है इसी दिन से भाईदूच मनाई जाने की शुवात हुई है माना जाता है कि भाईदूच के दिने यम्राज बहन यमुना से मिलने आते है तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताए साथी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद